हेलो दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है WisdomHub Study पर। सो हम यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं BPSC 65 65 BPSC का पेपर, जो कि मैंने आप लोगों के साथ एक से लेकर के 74 तक डिस्कस कर लिया है। ये थर्ड पार्ट है, इसमें मैं आप लोगों के साथ 75 से लेकर के 177 तक के क्वेश्चंस को डिस्कस करूंगा। तो चलिए मैं एक करके देखते हैं। तो 75 क्वेश्चन इसमें पूछा जा रहा है कि पानी का पीएच मान कितना होता है। तो ये एक कॉमन क्वेश्चन है, कई एग्जामिनेशंस में कई बार पूछा गया है ये। तो पानी का जो पीएच मान होता है वो सेवन होता है। ओके, पीएच पैमाने पर पानी का मान जो होता है पीएच मान सेवन होता है, इसे आप याद रखिए। क्वेश्चन नंबर 76 है कि ग्रीन हाउस गैसों में मुख्य घटक होता है कौन कौन सा होता है। तो ग्रीन हाउस जो गैसें हैं उसमें से जो मुख्य घटक होता है वो इसका ऑप्शन ई होगा, क्योंकि इसमें जो ऑप्शन है ना वो इसमें से एक से अधिक हैं। कार्बन डाइऑक्साइड भी होता है, मीथेन भी होता है, नाइट्रस ऑक्साइड भी होता है और ओजोन भी होता है। तो एक से अधिक होने के कारण इसका जो आंसर होगा वो होगा ई होगा। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर 77 की बात करते हैं हम। यहाँ पर ये पूछा जा रहा है कि ऑक्सीजन अनुपस्थित होती है केरोसिन में, कांच में, मिट्टी में, सीमेंट में। तो इसका जो ऑप्शन होगा ये भी होगा, इसका ऑप्शन ई होगा, इनमें से कोई नहीं। क्यों केरोसिन में भी नहीं होता है, कांच में भी नहीं होता है, मिट्टी में भी नहीं होता, सीमेंट में भी नहीं होता है। तो इसमें से इसका जो ऑप्शन होगा वो ई हो जाएगा, एक में से एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर 78 की बात करते हैं। तो बोला है प्राकृतिक रबर किसका बहुलक होता है। तो प्राकृतिक रबर जो होता है वो आइसोप्रीन का बहुलक होता है, ये सही आंसर है इसका। क्वेश्चन नंबर 79 इसमें पूछा जा रहा है ग्लूकोज का सूत्र क्या होता है। तो ग्लूकोज फ्रक्टोज का जो फॉर्मूला होता है वो एग्जैक्ट सेम होता है, एक जैसा होता है। तो इसका जो 79 का जो आंसर होगा वो सिक्स होगा, सी होगा, C six H twelve O six, C six H twelve O six इसके ग्लूकोज का फॉर्मूला होता है, फ्रक्टोज का भी सेम फॉर्मूला होता है। ओके, चलिए एटीन्थ की बात करते हैं हम यहाँ पर। तो अस्सीवें क्वेश्चन में पूछा जा रहा है सी ओ समूह का आबंध क्रम क्या है। तो सी ओ मतलब कार्बन मोनोऑक्साइड का जो आबंध समूह होता है वो डी है, यहाँ पर 3 इसका आंसर रहेगा। ओके, क्वेश्चन नंबर 81, 81 में पूछा जा रहा है कि डेमोक्रेटिक राष्ट्रपति पद के लिए उम्मीदवार और अमेरिकी कांग्रेस के हिंदू सद, हिंदू पहले हिंदू सदस्य कौन हैं जिन्होंने अपने 2020 के चुनाव अभियान के लिए भेदभावपूर्व कार्रवाई के लिए कम से कम 50 मिलियन डॉलर के लिए गूगल पर मुकदमा दायर किया है। तो इनका नाम क्या है? तुलसी गैबार्ड। तुलसी गैबार्ड एक भारतीय अमेरिकन महिला है जो कि वहाँ पर डेमोक्रेटिक पार्टी की तरफ से ऐसे राष्ट्रपति उम्मीदवार है अमेरिका में। ओके, जो कि इलेक्शन होगा 2020 में, आपको याद रखना है।
क्वेश्चन नंबर 82 की बात करें हम यहाँ पर तो क्वेश्चन है ए गैलरी ऑफ रास्कल्स पुस्तक के लेखक कौन है? तो ए गैलरी ऑफ रास्कल्स जो पुस्तक है इसके जो लेखक है वो रस्किन बॉन्ड है। देखिए रास्कल से ही जुड़ा हुआ आ रहा है तो रस्किन बॉन्ड या आप इसे लगा सकते थे आंसर्स। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 83 की बात करें हम यहाँ पर कि खुदरा फर्नीचर की विशाल कंपनी आइकिया का भारत में पहला शोरूम 2018 में खोला गया, यह कहाँ खोला गया था? तो ये खोला गया था हैदराबाद में। ये एक बहुत बड़ी एक कंपनी है, स्वीडिश कंपनी है कि आइकिया, जो कि फर्नीचर्स बनाती है। तो इसका शोरूम खोला गया है हैदराबाद में और ये आया किसके तहत है? तो एफडीआई के तहत ये कंपनी वहाँ पर आई है और इसकी जो फर्नीचर्स है पूरे विश्व प्रसिद्ध है इसके फर्नीचर्स, तो आपको याद होना चाहिए ये एफडीआई के तहत आई थी। तो इसका आंसर क्या होगा? हैदराबाद। क्वेश्चन नंबर 84 की बात करें हम यहाँ पर, क्वेश्चन नंबर 84, क्वेश्चन नंबर 84 में पूछा जा रहा है कि 2020 में जो ग्रीष्मकालीन लोक ओलंपिक खेल कहाँ पर आयोजित किया जाएगा? तो 2020 का जो 2020 का जो ओलंपिक खेल है वो आयोजित किया जाएगा टोक्यो में। टोक्यो कहाँ पर है? यह है जापान में। ओके, क्वेश्चन नंबर 85 की बात करते हैं तो यूनेस्को ने 2019 के उत्सव को रासायनिक तत्वों के आवर्त सारणी के अंतर्राष्ट्रीय वर्ष के रूप में इनमें से कितने साल पूरे मतलब वर्ष होने का जश्न मनाया है? तो यूनेस्को ने अभी जो उसका कह सकते हैं कि रासायनिक तत्वों का जो आवर्त सारणी है इसके लिए अभी यूनेस्को का जो है 150 वर्ष हो गए, मतलब इस आवर्त सारणी के टोटल 150 वर्ष हो गए हैं, तो उसने भी 150वां वर्ष सेलिब्रेट किया है, सौवां नहीं इसका 150वां वर्ष रहेगा। क्वेश्चन नंबर 86 की बात करें तो हाल ही में भारत की संसद में तीन तलाक कानून पारित किया गया। भारत के सर्वोच्च न्यायालय के किस वर्ष में निर्-, निर-, विनिर्माण को समर्थन दिया जिस, जिसने तीन तलाक तलाक बिद्दत को असंवैधानिक बना दिया था? तो इसका जो आंसर होगा वो होगा 2017। 2017 के तहत तलाक बिद्दत को असंवैधानिक बना दिया गया था। ओके, क्वेश्चन नंबर 87 की बात करते हैं तो 87 में बोला गया है ब्रिस्क। ब्रिक्स का जो शॉर्टकट है Brazil, Russia, India, China, China और साउथ अफ्रीका। तो ये चारों ये सन कंट्रीज़ हैं जिसमें कुल मिलाकर के ये ब्रिक्स नेशंस कहलाते हैं। शिखर सम्मेलन 2019 का कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो इसका जो आयोजन होगा वो ब्राज़ील में होगा। ब्राज़ील, ब्राज़ील में इसका आयोजित किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 88 इसमें पूछा जा रहा है कि मुकुंद पद्मनाभ पद पद्मनाभन के बाद समाचार पत्र द हिंदू के संपादक कौन बने हैं? तो द हिंदू के जो संपादक बने हैं वो इसमें है सी ऑप्शन सुरेश नामबथम नामबथ, सुरेश नामबथ ये मुकुंद पद्मनाभ के बाद समाचार पत्र जो हिंदू है द हिंदू के संपादक बने हैं। तो आपको ये याद रखना है।
Eighty ninth question, eighty nine की बात करते हैं तो इसमें पूछा जा रहा है कि पटना उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन थे जुलाई, जिन्होंने जुलाई 2019 में बिहार के राज्यपाल के रूप में श्री फाग चौहान को पद की शपथ दिलाई थी। तो शपथ दिलाने वाले जो थे उनका नाम था माननीय एपी शाही। एपी शाही जी ने जो राज्यपाल बनी है, मतलब बने हैं बिहार के नए 2019 में श्री फागू चौहान को उन्होंने शपथ दिलाया था। तो ये आपको याद रखना है। चलिए क्वेश्चन नंबर 90 की बात करते हैं हम। तो 90 में पूछा जा रहा है बिहार दिवस का क्या महत्व है जो हर साल 22 मार्च को मनाया जाता है। तो बिहार दिवस मनाने का जो कारण है वो सी है, 1912 में बिहार के बंगाल प्रेसिडेंसी से अलग होने के याद में इसे मनाया जाता है। ओके, तो इसे आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 91, 91 की अगर हम बात करें यहाँ पर तो बोला जा रहा है यहाँ पर कि निम्नलिखित में से किस राज्य को केंद्र सरकार द्वारा विशेष राज्य का दर्जा कभी नहीं दिया गया है। मतलब स्पेशल स्टेटस जो होता है वो इस राज्य को कभी नहीं दिया गया है। तो कौन सा राज्य है? बिहार है, सिक्किम है, हिमाचल प्रदेश है, जम्मू कश्मीर है, या इनमें से कोई नहीं, या एक से अधिक। तो बिहार राज्य को कभी भी स्पेशल स्टेटस का दर्जा नहीं दिया गया है। इवन उसने हमेशा से डिमांड करी है लेकिन उसको नहीं दिया गया है। चलिए मैं यहाँ पे एक चीज़ छोटा सा चीज़ बता देता हूँ, छोटा मोटा आपको याद रखना है कि स्पेशल स्टेटस किसे दिया जाता है। तो स्पेशल स्टेटस जो देने की कंडीशन होती है उसमें ये होता है कि उस क्षेत्र का, उस राज्य का जो ज्योग्राफिकल लोकेशन है वो ऐसा हो जो कि किसी इंटरनेशनल बाउंड्री से टच करता हो। तो बिहार का तो करता है, नेपाल उससे नेपाल से करता है। ओके, लेकिन और भी ऐसी कंडीशंस होती हैं जिसके तहत नहीं, मतलब उसका जो ज्योग्राफी है वो बहुत ज़्यादा ऐसा है कि वो डिज़ास्टर्स लाइक हो, तो ये भी फॉलो करता है, बाढ़ जिससे सिचुएशन बनी रहती है, लेकिन फिर भी उसे अभी तक नहीं दिया गया है। ओके, तो आपको याद रखना है। चलिए क्वेश्चन नंबर 92 की बात करते हैं। यहाँ बोला जा रहा है कि कश्मीर घाटी की के अंतिम मुस्लिम शासक यूसुफ शाह चक, जिसे मुगल शासक सम्राट अकबर द्वारा बिहार में निर्वासित किया गया था या दफन किया गया था, उस तो वो कहाँ किया गया था? तो अगर हम इसकी बात करें 92 की, तो उसको दफन किया गया था डी नालंदा में। ओके, कहाँ किया गया था? नालंदा में उसे दफन किया गया था। क्वेश्चन नंबर 93, बिहार राज्य पर्यटन विकास निगम की टैगलाइन क्या है? तो बिहार निगम आ, मतलब बिहार राज्य पर्यटन का जो टैगलाइन है वो है यहाँ पर C option, beautiful Bihar. Beautiful Bihar Bihar राज्य पर्यटन निग, विकास निगम का टैगलाइन है। क्वेश्चन नंबर 94, प्रधानमंत्री मोदी ने हाल ही में मंडल बांध परियोजना की नींव किस नदी पर बनाने की के लिए मतलब बनाने के लिए रखी है, नींव रखी है? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मंडल बांध की जो परियोजना है उसकी जो नींव रखी है वो उत्तरी कोयल, उत्तरी कोयल जो नदी है उस पर रखी है। क्वेश्चन नंबर 95 में पूछा जा रहा है कि जुलाई 2019 में बिहार के महा महापाषाणिक स्थान, जिसे मेगालिथिक साइट कहा जाता है, के पहले प्रलेखन के लिए विशेषज्ञों ने निम्नलिखित में से किस जिले का दौरा किया?
तो इसका जो ऑप्शन है ये इसका ऑप्शन एग्जैक्टली मुझे आइडेंटिफाई नहीं हो पाया था, तो आप इसको आ, मतलब स्किप कर सकते हैं या इसको आप सर्च कर सकते हैं, लेकिन आ, इसका आंसर बी या सी इसमें थोड़ा सा कन्फ्यूज़न है। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर 96 की बात करते हैं हम यहाँ पर कि हाल ही में अबू धाबी में आयोजित इस्लामिक सहयोग संगठन OIC organisation of Islamic जो कोऑपरेशन से उसकी बात की जा रही है कि विदेशी विदेश मंत्रियों की परिषद में 46 जो सत्र था उसमें भाग लेने के लिए किस देश को मेज़बान यूएई ने गेस्ट ऑफ ऑनर के रूप में आमंत्रित किया था। तो 96 की अगर हम बात करें यहाँ पर तो जो 96 था उसमें सी भारत को ऐसे आ, मतलब गेस्ट ऑफ ऑनर के रूप में रिप्रेजेंट मतलब इनवाइट किया था और भारत यहाँ पर उसकी उस समय की जो तत्कालीन विदेश मंत्री थी सुषमा स्वराज उन वो वहाँ पर गई थी और उन्होंने बहुत अच्छा स्पीच दिया था। इसे आप देख सकते हैं, यूट्यूब पे अवेलेबल है, ये बहुत अच्छा स्पीच दिया था उन्होंने। तो उस और ये जस्ट किसके बाद हुआ था, ये बालाकोट स्ट्राइक के बाद ही हुआ था। ओके, तो इसको आप याद रख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम 97 की बात करते हैं। तो 97 की अगर हम बात करें तो इसमें पूछा जा रहा है कि हाल ही में इसरो और सी एन ई एस ने एक संयुक्त समुद्री निगरानी प्रणाली स्थापित करने के लिए एक समझौता हस्ताक्षर शामिल किया। सी सी एन ई एस किस राज्य मतलब किस देश की स्पेस एजेंसी है? तो ये जो सी एन ई एस है ये फ्रांस की स्पेस एजेंसी है, तो आपको याद रखना है। तो देखिए जितने भी कंट्रीज़ होते हैं उनका जो स्पेस एजेंसीज होता है उनका नाम याद रखिए। जैसे रूस है, रूस का रॉसकॉस्मोस है, जर्मनी का आपको याद पता होना चाहिए, फ्रांस का मैंने बता दिया सी एन ई एस ए, और कनाडा क्या, इन दोनों को आपको कमेंट सेक्शन में बता करके बताने की कोशिश करिए कि इन दोनों कंट्री का क्या है। मैंने रूस का बता दिया रॉसकॉस्मोस है। चलिए अब क्वेश्चन नंबर 98 की बात करते हैं। तो पराग्वे की राजधानी कौन सी है जहां भारत के उपराष्ट्रपति ने मार्च 2019 में दौरा किया था? तो पराग्वे की राजधानी पूछी गई है। तो पराग्वे की जो राजधानी है नाइन्टी एथ क्वेश्चन में असंशियन है। क्या है? असंशियन है। और ये दक्षिण अमेरिकी जो देश है वहाँ उसमें स्थित ये एक देश है। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 99 की। हाल ही में संयुक्त राज्य राष्ट्र पर्यावरण सभा का चौथा सत्र यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट का जो फोर्थ एडिशन का जो सत्र है, सेशन है, वो कहाँ आयोजित किया गया? तो यह आयोजित किया गया था नैरोबी केन्या में। पेरिस फ्रांस की राजधानी है, उलान बटोर मंगोलिया की राजधानी है, बीजिंग चाइना की राजधानी है, नैरोबी केन्या की राजधानी है। और तो जो यूएनईपी है, यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन का जो हेडक्वार्टर है वो भी नैरोबी में ही स्थित है। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर हंड्रेड की बात करते हैं कि मार्च 2019 में सरकार द्वारा भारतीय सांकेतिक भाषा शब्दकोश के किस संस्करण का निमोचन किया गया था? तो इसका पहला निमोचन किया गया था मार्च 2019 में, किसका? भारतीय सांकेतिक भाषा शब्दकोश का। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर 101 की। इसमें बोला जा रहा है कि मनोहर पारिकर की जगह हाल ही में उनकी मृत्यु पर गोवा के मुख्यमंत्री किसे बनाया गया? तो प्रमोद सावंत को यहाँ पर उनका मुख्यमंत्री बनाया गया है गोवा का। तो गोवा में जो सीटों की संख्या है वो आपको पता होना चाहिए, 40 विधानसभा सीटों की संख्या है यहाँ पर। 102 क्वेश्चन की बात करें हम यहाँ पर, तो 102वें क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि 2018 में एक अंतर्राष्ट्रीय गांधी मतलब अंतर्राष्ट्रीय गांधी शांति पुरस्कार विजेता कौन है? तो योही सा ससाकावा, योही ससाकावा जो है 2018 में अंतर्राष्ट्रीय गांधी शांति पुरस्कार विजेता हैं। क्वेश्चन नंबर 103 की बात करें, विश्व का पहला ऊँट अस्पताल किस शहर में खोला गया है? तो देखिए तेहरान, जयपुर, बीकानेर, दुबई। यहाँ से आपको है ना समझ में आ जाना चाहिए था कि जिस ऐसा कौन सा जगह है जहाँ पर ज़्यादा ऊँट ऊँट मिलते हैं। तो इंडिया में इतने ऊँट इतने ऊँट मिलते नहीं हैं, तो दुबई, दुबई इसका ऑप्शन हो सकता है डायरेक्टली, क्योंकि जो जितने भी रेत वाले कंट्रीज़ हैं वहाँ पे ऊँट मिलते हैं। तो इसका आंसर क्या होगा? दुबई होगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर 104, Yonex Yonex all India open badminton championship 2019 के पुरुष एकल के विजेता कौन हैं? तो पुरुष एकल के जो विजेता है वो इसमें सी हैं, केंटो मोमोटो, केंटो मोमोटो इसके विजेता हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पांच राइनो श्रेणी के राष्ट्र जिन्होंने एक श्रेणी पत्र the New Delhi declaration on Asian rhinos 2019 पर हस्ताक्षर किए हैं, भारत, नेपाल, मलेशिया, इंडोनेशिया और पांचवा देश कौन सा है इसमें? तो जो पांचवा देश है इसका ये डी है, भूटान है। नाम याद रखिए, भारत, नेपाल, मलेशिया, इंडोनेशिया और भूटान है, वियतनाम नहीं है इसमें। क्वेश्चन नंबर 106 की बात करते हैं अब। सर डॉन ब्रैडमैन के बाद टेस्ट प्रारूप में 25 शतक बनाने वाले दूसरे सबसे तेज बल्लेबाज कौन हैं? तो जो दूसरे सबसे तेज बल्लेबाज हैं वो ड्वेन स्मिथ हैं, विराट कोहली नहीं है यहाँ पर, आपको याद रखना है। अब क्वेश्चन नंबर 107 की बात करते हैं। जुलाई 2019 में अंतर्राष्ट्रीय यान मतलब 22 जुलाई 2019 को अंतर, अंतरिक्ष यान जो चंद्रयान 2 था उसको किस राज्य मतलब भारत के किस राज्य में कहाँ से उसे प्रक्षेपित किया गया था? तो 107वां जो क्वेश्चन है वो आंध्र प्रदेश का श्रीहरिकोटा है, वहाँ पर एक आइलैंड है, तो श्रीहरिकोटा से उसे प्रक्षेपित किया गया था। और जो इसरो है उसका जो हेड क्वार्टर है वो कहाँ पर स्थित है? तो वो कर्नाटक के बेंगलुरु में उसका हेड क्वार्टर स्थित है। क्वेश्चन नंबर 108 की बात करते हैं यहाँ पर। थेरेसा मे के बाद ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बनने की दौड़ में कर्ण कान कंजर्वेटिव पार्टी में पहले दौर के मतदान के बाद प्रतियोगिता में सा, अंतिम सात में से कौन शामिल नहीं थे? तो देखिए इसका आंसर, हालांकि वर्तमान में तो बोरिस जॉनसन इसके प्रधानमंत्री हैं, इसका आंसर एग्जैक्टली थोड़ा सा मुझे नहीं मिल पाया तो इसलिए मैं इसको स्किप कर रहा हूँ यहाँ पर।
चलिए क्वेश्चन आप उसको देख सकते हैं, आप सर्च कर सकते हैं उसके आंसर को। क्वेश्चन नंबर 109 की बात करते हैं हम। 2019 में गुट निरपेक्ष आंदोलन N A M non allies movement के समन्वय ब्यूरो की मंत्री स्तरीय बैठक कहाँ हुई थी? तो एक सौ नौवे का जो आंसर है वो हुआ था वेनेजुएला। तो इसका आंसर सही है, वेनेजुएला में एन ए एम का समन्वय ब्यूरो का जो मंत्री स्तरीय का जो बैठक हुआ था वो हुआ था, मतलब वे-, वेनेजुएला में हुआ था। और वेनेजुएला कहाँ पर स्थित है? तो वेनेजुएला उत्तरी अमेरिका में नहीं है, पूछा जा सकता है, तो ये दक्षिणी अमेरिका में स्थित है। क्वेश्चन नंबर 110, सैयद अकबरुद्दीन ने पहले अंतर संयुक्त राष्ट्र में भारत का स्थायी प्रतिनिधित्व कौन था? तो सैयद अकबरुद्दीन हैं वो बस वर्तमान में भारत के आ, मतलब स्थायी प्रतिनिधित्व हैं। तो उनसे पहले जो था सी अशोक कुमार मुखर्जी, अशोक कुमार मुखर्जी इसके स्थायी सदस्य प्रतिनिधित्व थे सैयद सैयद अकबरुद्दीन से पहले। चलिए क्वेश्चन नंबर 111 की बात करें, ठगों का उन्मूलन किसके नेतृत्व में हुआ था? तो ठगों का जो उन्मूलन है वो कैप्टन स्लीमन के जो नेतृत्व है उनके नेतृत्व में हुआ था। क्वेश्चन नंबर 112 की बात करें तो अफगानिस्तान के प्रति आक्रामक नीति किस वायसराय ने अपनाई थी? तो अफगानिस्तान के प्रति जो आक्रामक नीति था लॉर्ड लिटन ने अपनाई थी। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर 113 की बात करते हैं, दो हज़ार उन्नीस सौ तीस में महात्मा गांधी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन कहाँ से प्रारंभ किया था? तो बी ऑप्शन, बी ऑप्शन जो है इसका कहाँ से? दांडी से। दांडी से 1930 में उन्होंने दांडी मार्च किया था 12 मार्च 1930 को। उसके बाद से ही उन्होंने सविनय अवज्ञा आंदोलन स्टार्ट किया था, वहीं से मतलब नमक का कानून तोड़ करके। फिर क्वेश्चन नंबर 114 की बात करते हैं कि सारा सारा बंदी आंदोलन 1922 में किसके नेतृत्व में प्रारंभ हुआ था? तो 114 का जो क्वेश्चन है वो सरदार वल्लभ भाई पटेल, सरदार वल्लभ भाई पटेल के नेतृत्व में 1922 में जो साराभाई बंदी आंदोलन था वो प्रारंभ हुआ था। ओके, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी, सरदार वल्लभ भाई पटेल। फिर 115 क्वेश्चन की बात करें यहाँ पर कि भारत के विभाजन के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये कई बार पूछा गया है। तो इसका आपको याद होना चाहिए कि भारत के विभाजन के समय जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष थे वो थे जे बी कृपलानी। जे बी कृपलानी एक शिक्षक थे और यही उस समय उन्नीस सौ सैंतालीस मतलब पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत के पहले अध्यक्ष थे कांग्रेस के। क्वेश्चन नंबर 116, बिहार में अठारह सौ सत्तावन के क्रांति का नेतृत्व किसने किया था? तो बिहार में जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी उसका जो नेतृत्व था वो कुंवर सिंह ने किया था। ओके, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि असहयोग आंदोलन के दौरान बिहार में कृषकों का नेतृत्व किसने किया था?
तो इसका जो आंसर है वो मैं थोड़ा सा सर्च करने में अनेबल रहा, मतलब मैं कैपेबल नहीं हो पाया। तो इसका आंसर मैं आपको नेक्स्ट जो लेसन रहेगा उसमें आपको मैं बता दूंगा। वैसे आप अगर आपको याद है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में इसका आंसर बताइए, लेकिन अगले में तो मैं इसका आंसर बता ही दूंगा। Okay, so thank you so much for watching this video. आपसे एक मैसेज मैं देना चाहता हूँ कि आप मेरा जो चैनल है इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि मैं आपको जो भी इसके आगे की इन्फॉर्मेशन है, मतलब इसके बाद का जो क्वेश्चन है 118 से 150 तक का, वो भी मैं इसको अपलोड करूँगा तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। नोटिफिकेशन कब आएगा? जब आप बेल आइकन को बताएं, बटन को दबाएंगे। तो बेल आइकन बटन को दबाइए ताकि आपके पास फटाफट नोटिफिकेशन आ जाए। और मैं ऐसे Unacademy पर ऐसे एजुकेटर हूँ, मैं वहाँ पढ़ाता हूँ, मेरे वहाँ पर 300 से ज़्यादा वीडियोस अवेलेबल हैं, तो मैं उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दूँगा ताकि आप मेरे लिंक्स के द्वारा मेरे चैनल पर जा सकें, मेरे प्रोफाइल पर जा सकें और मेरे द्वारा बनाए गए जो भी कोर्सेस है, बहुत ही इंपॉर्टेंट कोर्सेज मैंने बना रखा है, 28 कोर्सेज मैंने डिज़ाइन किया है वहाँ पर, तो आप जाकर के फ्री ऑफ कॉस्ट सारे कोर्सेज को देख सकते हैं। So thank you so much watching this video, have a good day, जय हिंद, जय भारत।